अस्सलाम वालेकुम grade six, my name is Sadaf and I am your computer teacher. तो स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ रहे थे यूनिट नंबर एट जिसका नाम है computer viruses and their effects. तो स्टूडेंट्स, आज हम इस यूनिट में पढ़ने जा रहे हैं antiviruses के बारे में। तो चलिए लेक्चर की तरफ चलते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो हम लोग पढ़ रहे थे computer viruses and their effects के बारे में। तो अभी तक स्टूडेंट्स हम लोगों ने पढ़े हैं कि Viruses क्या होते हैं और किस तरह से Viruses आप लोगों के Computer में एंटर हो सकते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स हम लोगों ने पढ़ी थी Viruses की कुछ टाइप्स। तो स्टूडेंट्स हम लोगों ने अब देखना है कि अगर आपके Computer को वायरस अटैक कर दे तो आप क्या कर सकते हैं अपने Computer को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो स्टूडेंट्स लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने बात की थी कि आप अपने Computer को किस तरह प्रोटेक्ट कर सकते हैं antiviruses इंस्टॉल करके। तो आज हम देखेंगे कि antiviruses क्या होते हैं। तो students, antivirus is a program used to check the files for viruses and also remove them. यानी कि antiviruses ऐसे प्रोग्राम होते हैं जो कि क्या करते हैं, Computer Viruses के लिए आपकी फाइल्स को स्कैन करते हैं और अगर उन फाइल्स में कोई वायरस हो तो उसे क्या करते हैं, उसे रिमूव भी कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स आप लोग इंटरनेट के ज़रिए कोई भी antivirus software डाउनलोड कर सकते हैं और अपने सिस्टम को उसके थ्रू स्कैन कर सकते हैं। इस स्कैनिंग से आप लोगों को पता चलता है कि आपके सिस्टम में कोई वायरस है या नहीं है, और अगर है तो उसको आप लोग रिमूव किस तरह कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स हमारे पास कुछ फेमस antivirus software जो हैं वो देख लेते हैं कि कौन-कौन से हैं। तो स्टूडेंट्स सबसे पहले आपके पास होता है norton. norton एक antivirus software है और आप लोग इसे इंस्टॉल कर सकते हैं अपने Computer को स्कैन करने के लिए। स्टूडेंट्स इसके अलावा Kaspersky, McAfee, AVG, Bitdefender and Avast. Students ये कुछ antivirus softwares हैं। आप लोग अपने Computer को स्कैन करने के लिए इनमें से कोई सा भी antivirus software अपने Computer में डाउनलोड कर सकते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो अभी हम लोगों ने बात की कि antivirus softwares क्या होते हैं। तो स्टूडेंट्स हम लोगों ने अब देखना है कि antivirus softwares को आप लोग यूज़ किस तरह से करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को डाउनलोड कर लेना है कोई भी antivirus software. ठीक है स्टूडेंट्स, मैंने अपने Computer system पर norton ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। तो स्टूडेंट्स आप लोग भी अपने अपने Computer सिस्टम्स पर norton antivirus software को इंस्टॉल कर लें। तो स्टूडेंट्स मुझे उम्मीद है कि आप सबने antivirus software को इंस्टॉल कर लिया होगा। अब चलिए देखते हैं कि इसको इस्तेमाल किस तरह से करना है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, टास्क बार में जाएंगे। टास्क बार का आपको पता है ना स्टूडेंट्स क्या होती है? जी, जहाँ पर स्टार्ट बटन भी होता है। तो स्टूडेंट्स टास्क बार में आप लोगों ने देखना है राइट साइड पे, जहाँ पर आप लोगों को एक आइकॉन नजर आ रहा होगा, शो हिडन आइकॉन्स। जी, इस बटन को अब हमने क्लिक करना है स्टूडेंट्स। जी, आप देख सकते हैं जब मैंने इसे क्लिक किया तो अब एक आइकॉन आप लोगों को नजर आ रहा है norton इंटरनेट सिक्योरिटी का। जी, आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं स्टूडेंट्स, जो बटन हाईलाइटेड है मैं इस बटन की बात कर रही हूँ। जी, अब आप लोगों ने इसे डबल क्लिक करना है और norton इंटरनेट सिक्योरिटी को ओपन करना है। जी स्टूडेंट्स, जब हम लोग इसे ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह की स्क्रीन आप लोगों को नजर आती है, जैसी आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब हमने क्या करना है स्टूडेंट्स, अगर हम अपना फुल सिस्टम स्कैन करना चाहते हैं तो आप कौन से ऑप्शन पे क्लिक करेंगे? जी स्टूडेंट्स, आप लोग देख सकते हैं तीन options, scan now, live update और एडवांस्ड का। तो स्टूडेंट्स हम लोगों ने क्लिक करना है स्कैन नाउ पे। तो जब हम लोग स्कैन नाउ पे क्लिक करते हैं तो स्टूडेंट्स एक नई स्क्रीन आप लोगों के पास आ जाती है, जिसमें कि क्या-क्या ऑप्शंस हैं आपके पास, quick scan, full system scan and custom scan. तो स्टूडेंट्स अगर हम लोग अपना फुल सिस्टम स्कैन करना चाहते हैं तो हम लोगों ने इन तीनों ऑप्शंस में से सिलेक्ट करना है फुल सिस्टम स्कैन को। ठीक है जी, अब इस बटन को जब हम क्लिक करते हैं तो स्टूडेंट्स आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हमारा computer system अब स्कैन होना शुरू हो चुका है। तो स्टूडेंट्स ये थोड़ा सा टाइम लेता है और ये स्कैनिंग चलती रहेगी। आप लोगों को नीचे राइट साइड पर दो बटन्स नजर आ रहे होंगे, पॉज का बटन और स्टॉप का बटन। तो स्टूडेंट्स अगर आप लोग स्कैनिंग को स्टॉप करना चाहते हैं तो आप कौन सा बटन क्लिक करेंगे? स्टॉप का बटन। और अगर आप लोग इसे कुछ देर के लिए पॉज करना चाहते हैं तो आप कौन सा बटन क्लिक करेंगे स्टूडेंट्स? पॉज का बटन क्लिक करेंगे। तो स्टूडेंट्स हम ना तो इसे पॉज करते हैं और ना ही इसे स्टॉप करते हैं, बल्कि अपना computer system स्कैन होने देते हैं। जी, अब आप लोग देख सकते हैं कि जब आपका computer system फुली स्कैन हो जाएगा तो आप लोगों को कुछ इस तरह की विंडो नजर आएगी। तो स्टूडेंट्स यहाँ आप लोग देख सकते हैं राइट साइड पर बिल्कुल बॉटम में एक बटन फिनिश का। जब आप लोग अपना फुल सिस्टम स्कैन कर लेते हैं तो आप लोग इस स्कैनिंग को फिनिश करेंगे किस तरह से स्टूडेंट्स? इस फिनिश के बटन को क्लिक करके। जी स्टूडेंट्स, तो इस तरह से हम लोग करते हैं फुल सिस्टम को स्कैन। अब हम देखेंगे कि हम किस तरह से ड्राइव्स और folders को भी स्कैन कर सकते हैं।
जी students, drives and folder scan करने का भी तकरीबन सेम तरीका है जिस तरह से हम लोगों ने फुल सिस्टम को स्कैन किया था। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने ओपन करना है norton इंटरनेट सिक्योरिटी को, जो कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, मेरे पास ऑलरेडी ओपन है। जी स्टूडेंट्स, तो सबसे पहले कौन से ऑप्शन पे जाना है, स्कैन नाउ। तो जब हम लोगों ने स्कैन नाउ को क्लिक किया तो स्टूडेंट्स हमने पहले भी देखा था कि एक स्क्रीन आपके पास आई थी जिसमें कि क्या क्या ऑप्शन थे, quick scan, full system scan और कस्टम स्कैन। तो स्टूडेंट्स इस बार हम क्लिक करेंगे कस्टम स्कैन को। क्लिक करके देखें, जब हमने कस्टम स्कैन को क्लिक किया स्टूडेंट्स तो आप लोग देख सकते हैं कि कौन सी विंडो अब ओपन हुई है। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आप लोगों के पास क्या क्या ऑप्शंस हैं, full system scan, quick scan, drive scan, folder scan या फिर फाइल स्कैन। तो स्टूडेंट्स अगर आप लोग फोल्डर स्कैन करना चाहते हैं तो हम किसे क्लिक करेंगे, फोल्डर स्कैन को। और अगर आप लोग फाइल स्कैन करना चाहते हैं, किसी एक स्पेसिफिक फाइल को अगर आप लोग स्कैन करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, फाइल स्कैन को क्लिक करेंगे। तो स्टूडेंट्स अगर आप लोग ड्राइव को स्कैन करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, ड्राइव स्कैन को क्लिक करेंगे। और उसी तरह से आप लोग फुल सिस्टम को भी दोबारा से स्कैन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स हम लोग कर लेते हैं ड्राइव स्कैन को, ठीक है। तो चलिए ड्राइव स्कैन को क्लिक किया। जी, अब आपके पास एक नई विंडो ओपन हुई है जिसमें ड्राइव्स की ऑप्शन है। तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने अपनी ड्राइव को सिलेक्ट कर लेना है कि आप कौन सी वाली ड्राइव को स्कैन करना चाहते हैं। तो हम किसी एक ड्राइव को स्कैन करने के लिए सिलेक्ट कर लेते हैं। जी, मैं सिलेक्ट कर रही हूँ लोकल डिस्क डी, यानी कि मैं डी ड्राइव को स्कैन करना चाहती हूँ स्टूडेंट्स। तो जब मैंने इसे सिलेक्ट किया, अब आप लोग बॉटम में राइट साइड पर दो बटन्स देख सकते हैं स्टूडेंट्स, स्कैन और कैंसिल का बटन। तो अगर तो आप लोग इस प्रोसेस को कैंसिल करना चाहते हैं तो हम करेंगे कैंसिल को क्लिक, और अगर आप लोग अपनी ड्राइव को स्कैन करना चाहते हैं तो हम करेंगे स्कैन पर क्लिक, ठीक है। तो स्टूडेंट्स जब हम लोगों ने स्कैन को क्लिक किया तो आप लोग देख सकते हैं कि आपकी ड्राइव स्कैन होना शुरू हो गई है। स्टूडेंट्स फुल सिस्टम स्कैन जो है वो बहुत ज़्यादा टाइम लेता है, लेकिन अगर आप लोगों को पता हो कि मेरी इस ड्राइव में कुछ प्रॉब्लम है, इस ड्राइव में वायरस हो सकता है, तो आप उस स्पेसिफिक ड्राइव को स्कैन कर लेते हैं। उससे क्या होता है, टाइम कम कंज्यूम होता है और सिर्फ वही ड्राइव स्कैन होती है। तो स्टूडेंट्स आप लोगों को फिर से दो बटन्स नज़र आ रहे हैं, पॉज और स्टॉप का बटन। आप चाहें तो अपनी स्कैनिंग को पॉज कर सकते हैं और इसे स्टॉप भी कर सकते हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, हम अपनी ड्राइव को पूरा स्कैन करेंगे। जी, और स्कैनिंग के बाद क्या होगा, एक फिनिश का बटन आप लोगों को नजर आ रहा है स्टूडेंट स्क्रीन्स पर। जी, अब हम इस बटन को क्लिक करेंगे अपनी स्कैनिंग को फिनिश करने के लिए।
जी, तो हम लोगों ने बटन को क्लिक किया है और आप देख सकते हैं कि हमारी ड्राइव स्कैन हो चुकी है। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग फुल सिस्टम को भी स्कैन कर सकते हैं और किसी ड्राइव या किसी फोल्डर को भी स्कैन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, अब आपके लिए एक्टिविटी ये है कि आप लोगों ने खुद से अपने सिस्टम पर मौजूद किसी फोल्डर को स्कैन करके देखना है। ठीक है, उससे पहले आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, norton इंटरनेट सिक्योरिटी को आप लोगों ने इंटरनेट से इंस्टॉल कर लेना है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम देखते हैं कि हम अपने antivirus software को अपडेट किस तरह करते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो हम लोगों ने देखा कि हमने antivirus को इंस्टॉल किस तरह से किया और किस तरह से हमने उसे यूज़ किया। लेकिन स्टूडेंट्स, अगर आप लोग अपने antivirus की प्रोफिशिएंसी को बढ़ाना चाहते हैं और आप चाहते हैं कि वो नए Viruses को भी डिटेक्ट करे, तो स्टूडेंट्स आप लोगों ने क्या करना है, रेगुलरली अपने antivirus software को अपडेट करते रहना है। ठीक है, हर सॉफ्टवेयर में कुछ टाइम के बाद चेंजिंग्स आती रहती हैं, अपडेट्स आती रहती हैं। तो स्टूडेंट्स, अगर हम लोग चाहते हैं कि हमारा antivirus software नए Viruses को भी स्कैन करे, तो आप लोगों को क्या करना चाहिए स्टूडेंट्स, रेगुलरली अपने antivirus प्रोग्राम को अपडेट करना चाहिए। तो स्टूडेंट्स, हम देखेंगे कि हम norton इंटरनेट सिक्योरिटी को किस तरह से अपडेट करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, norton इंटरनेट सिक्योरिटी को ओपन करेंगे। कहाँ से ओपन करेंगे स्टूडेंट्स, टास्क बार में जाकर ओपन करेंगे। जी स्टूडेंट्स, आप लोग अपनी स्क्रीन्स पर देख सकते हैं कि मैंने ऑलरेडी इसे ओपन किया हुआ है। तो स्टूडेंट्स, आप लोगों को यहाँ पर तीन ऑप्शंस नजर आ रही हैं। कौन-कौन सी ऑप्शंस नजर आ रही हैं? स्कैन नाउ की ऑप्शन नजर आ रही है, लाइव अपडेट की ऑप्शन नजर आ रही है और एडवांस की ऑप्शन नजर आ रही है। तो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने कौन सी ऑप्शन को क्लिक करना है अपडेट करने के लिए? लाइव अपडेट को करना है। ठीक है, तो जब हम लोग लाइव अपडेट को क्लिक करेंगे स्टूडेंट्स, तो आप लोगों का antivirus software जो है वो अपडेट होना शुरू हो जाएगा। ठीक है, लेकिन आप लोगों ने एक बात का ख्याल रखना है कि आपका computer system उस टाइम पर इंटरनेट के साथ कनेक्टेड हो। अगर आपका computer system इंटरनेट के साथ कनेक्टेड नहीं है स्टूडेंट, तो हम लोग अपने antivirus software को अपडेट नहीं कर सकते, क्योंकि अपडेट्स कहाँ से आती हैं? इंटरनेट के थ्रू ही आती है ना। तो जब तक आप लोगों का इंटरनेट ऑन नहीं होगा स्टूडेंट्स, आप लोग इसे अपडेट नहीं कर सकते। तो सबसे पहले हम चेक कर लेते हैं कि हमारा इंटरनेट कनेक्टेड है या नहीं है। जी स्टूडेंट्स, हमारा इंटरनेट कनेक्टेड है। अब हम क्लिक करते हैं लाइव अपडेट के ऑप्शन को। जी, और आप देख सकते हैं कि अब हमारा antivirus software जो है वो अपडेट होना शुरू हो गया है। ठीक है स्टूडेंट्स, अब आप लोगों को एक ऑप्शन नजर आ रही होगी कैंसिल की, ठीक है। अगर आप लोग अपडेट नहीं करना चाहते तो स्टूडेंट्स आप लोग इस बटन को भी क्लिक कर सकते हैं। जी स्टूडेंट्स, जब हमारी अपडेशन कंप्लीट हो गई है तो आप लोगों को राइट साइड पर एक ओके का बटन नजर आ रहा है, ठीक है। अब हमने इस बटन को क्लिक करना है। जब हम लोगों ने इस बटन को क्लिक किया तो स्टूडेंट्स आप लोग देख सकते हैं कि हमारा norton इंटरनेट सिक्योरिटी जो है वो अपडेट हो चुका है। तो स्टूडेंट्स ये थी कुछ चीज़ें जो कि हम antivirus softwares में यूजुअली करते हैं। अब आप लोगों ने क्या करना है स्टूडेंट्स, आप लोगों ने भी अपने अपने कंप्यूटर्स पर norton इंटरनेट सिक्योरिटी को डाउनलोड करना है, ठीक है। और फिर आपने अपना फुल सिस्टम भी स्कैन करके देखना है, ड्राइव स्कैन करके देखनी है, folders भी स्कैन करके देखने हैं और उसके बाद आप लोगों ने अपने antivirus software को अपडेट भी करना है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इसी के साथ हमारा ये लेक्चर भी ख़त्म होता है और हमारा ये यूनिट भी ख़त्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे इसकी एक्सरसाइज। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।